हेलो दुस्तों, मैं Marriage को चालूग, आप सभी के साथ एक एसा सिंपिल कंसेट से एर करूंगा है जो लगभाग 1,000 से ज्यादा marriage को Hindi and Happy marriage बनाने में मदद किया है अगर आप अपने marriage को एक Happy Marriage बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक जरूब देखे Marriage के हजारों प्रब्लम में से सबसे बड़ी प्रब्लम है Communication Problem या यूं कहे कि Communication Problem is the mother of all marriage problems Family therapist वरजिनिया सटेल में 20 communication की 4 styles के बारे में बता हैं जो relationship and marriage को खतम कर गती है Plaketing, Blaming, Computing, Distract समस्ते हैं No.1 Plaketing इसमें partner हर चीज में हाम ही भर गता है वो बोलते हैं तुम्हें जो सही लगे वो करो मेरे लिए सब सही है मेरा सब चलता है और fight में वो आके बोलते हैं मुझे Please माप कर दो मेरे से mistake हो गया Please जाने दो इसे को क्यों करता हैं? कोई प्यार के लिए? नहीं बलकि conflicts and difficult बातचीत को avoid करने के लिए और घर में सांती बढ़ाय रखने के लिए और जो सांती ज्यादा देर तक नहीं रहते है प्रोब्लेम क्या है इस? धीरे-धीरे वो अपने marriage में यूज लेस अं लेस इंपोटन में एसूस करता हैं बाद में वो lonely and depressed feel करता हैं अपना सारा emotions को दबा के रखते हैं और धीरे-धीरे आपसे दूर होता है solution क्या? please remember you can disagree that you know how to do that marriage में आप अपने मन की बात रख सकते हैं नमबर चू, blaming partner एक fault finding machine लगता है CCTV जैसे उनके आख हर समय कुछ गर्ती और mistake ढूनते रहते हैं और जब मेरे जाए, तो silent की तरह उनकी बात चलती है criticism, judgment, comparison, labeling सारे पी-influent दलतना का बात करते हैं जैसे तुम मेरे लिए कुछ नहीं करते हो तुम और तुमारे मा मेरा जीबन बरबात करती है mistake हो गया तुमसे साधी करके जो मन में आये वो बोल देते हैं लेकिन वाई दू दे दू इट, एक blamer अंदर से खुद को unworthy and unlovable बाता है उन्हें लगता है कि उन्हें कोई प्यार and care नहीं करते हैं और वो इसलिए पहले साही उस्चे में रहता है उन्हें अपना difficult feelings को deal करना में problem होता है और इसलिए वो दुसरे को ब्लेम करते रहते हैं solution क्या है blamers को अपना problem के बारे में खुद बातचीत करना होगा और एक goodwill के साथ दुसरे के प्यार and care को accept करना होगा number 3 computing computing वाला partner सबसे smart, intelligent and calm इंसार रहता है इनका दिमाग इतना तेज चलता है और इतना logic and theory को ले के बात करते हैं इनको कोई वे debate and argument में आप नहीं हरा सकते हैं और उनका mistakes के बारे में उन्हें समझा नहीं सकते हैं वो हर situation में आपको गलत और आपसे ही काम performance and sorry का expectation करते हैं उनका हर बात practical and logical होता है और emotions and feelings को वो accept नहीं करते हैं और वो यह भी मानते हैं मैं किसी को मेरा emotions नहीं बताता हूं खुद handle करता हूं इसलिए तुम्हें भी तुम्हारा emotions को खुद से handle करना चाहिए मेरा कुछ लेना देना नहीं है solution क्या है computers को अपना emotions को लेके बात करना चाहिए और दुसरे को emotions को समझने की पूरी courses करना चाहिए 4. distracting जब भी कोई sensitive and difficult बात हो तो distract रुषे अवर्ड करने लगता है वो आपके तरफ देखेंगे नहीं सिदे-सिदे answer नहीं देंगे बात-बात पेचिट जाएंगे नहीं तो अगवान हुद्ध बनके बैठेंगे जैसे कुछ हुआ ही नहीं जैसे उनको कुछ फरक नहीं पड़ता नहीं तो problem को अभेड करेंगे जैसे तुम वो सब कुछ छोड़ो ना चलो आज हम लोग डिनार पे चलता है वो इससा क्यों करता है किसी भी problem and issues को लेके बात करना मतलब argument, debate and conflict और यह सब बहुत ही stressful होता है इसलिए इससे दूर रहना ही चला की है solution क्या है distractors को यह समझना होगा कि वो अपनी wife के साथ safe है कोई के problem वो दोनों बात करके resolve कर सकते हैं problem से भागने से problem गयोग नहीं हो जाता आप अपने marriage को एक happy conflict free marriage बनाने के लिए हमारे six days का marriage course make marriage happy पाजी जाइब करें मैं आपको guarantee देता हूँ इस course में आपको वो सब secrets and techniques के लेंगे जो आपके marriage को सदा सदा के लिए बदल रहें याद रखें आपकी marriage को सुर्ग या नर्ग बनाना आपके आप में